टाटा समूह के चेयरमैन और दिग्गज उद्योगपति रतन टाटा का बुधवार देर रात मुंबई के एक अस्पताल में निधन हो गया। वो 86 वर्ष के थे। पद्म भूषण से सम्मानित रतन टाटा का दक्षिण मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में रात साढ़े ग्यारह बजे निधन हो गया। महाराष्ट्र के सीएम एकनाथ शिंदे ने कहा है कि पूरे राजकीय सम्मान के साथ उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। सात अक्टूबर को कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया था कि रतन टाटा ब्रीच कैंडी अस्पताल के आईसीयू में भर्ती है, उनका ब्लड प्रेशर कम हो गया है। हालांकि बाद में रतन टाटा के सोशल मीडिया हैंडल से पोस्ट किया गया था कि मैं ठीक हूं और ज़्यादा उम्र के कारण रूटीन चेकअप के लिए अस्पताल गया था, चिंता की कोई बात नहीं है। जानकारी के अनुसार रतन टाटा का ब्लड प्रेशर डाउन हो गया था। लो बीपी के चलते उनकी तबीयत बिगड़ गई थी। हार्ट स्पेशलिस्ट शाहरुख अस्पी गोलवाला की निगरानी में उनका इलाज चल रहा था। हालांकि उनकी हालत में कोई सुधार नहीं हुआ था। बढ़ती उम्र के कारण डॉक्टरों के तमाम प्रयासों के बाद भी उन्हें नहीं बचाया जा सका। जानकारी के अनुसार लो ब्लड प्रेशर के कारण वो हाइपोटेंशन से पीड़ित थे, जिसके कारण शरीर के कई अंग ने काम करना बंद कर दिया था। डॉक्टरों के अनुसार उनके शरीर में डिहाइड्रेशन की भी समस्या हो गई थी।